कारकम्य उपस्तित देश की महिला इवं बाल विकास मंत्री स्रीमती स्मृती इरानी जी देश भर में अलग-अलग स्थानों से जुड़े मंत्री मंडल के सारे सदस्य उनके साथ मौझूत वहां के वरिष्ठ नागरिक और विशेशकर जिनके लिए आज का ये दिवस हैं बैसे उपस्तित सभी प्यारे बच्चे सभी आदाने मुख्यमत्रिगाण अन्य महानुभाव और प्यारे देश वाच्चियों आज मैं प्रधान मंत्री के तौर पर नहीं आपके परिवार के एक सदस्य के तौर पर आप से बात कर रहा हूँ आज आप सभी बच्चों के बीच आकर मुझे बहुत सुकुन मिला है साथियों जीवन हमें कई वार अप्रत्यासित मोड पर लागर खड़ा कर देता है ऐसी स्थितियां जिनके हमने कलपना भी नहीं की होती है हसते खेलते विए अचानक अंधेर अच्छा जाता है सब कुछ बदल जाता है करोना ने अनेकों लोगों के जीवन में अनेकों परिवारों में ऐसा ही कुछ किया है मैं जानता हूँ करोना की वज़े से जिनोंने अपनों को खोया है उनके जीवन में आया ये बढ़लाव कितना मुश्किल है कितना कठीन है हर दिन का संगर्ष पल पल का संगर्ष नई नई चुनोतियां हर दिन के तपस्या आज जो बच्चे हमारे साथ हैं जिनके लिए ये कारिकम हो रहा है उनकी तकलीप शब्दों में कहना मुश्किल है जो चला जाता है उसकी हमारे पास सरफ चंद यादे ही रह जाती है लेकिन जो रह जाता है उसके सामने चुनोतियों का अमबार लग जाता है आई सी चुनोतियों में पी एम कैस फॉर चिल्डरन आप सभी ऐसे कोरणा प्रभावित बच्चों की मुश्किलें कम करने का एक छोटा सा प्रयास है जिनके माता और पिता दोनों नहीं रहें साथियों पी एम कैर्स फॉर चिल्डरन इस बात का भी प्रतिविम है कि हर देश मासी पूरी संवेदन सिल्टा से आपके साथ है मुझे संतोस है कि बच्चों की अच्छी और अबादित पढ़ाई के लिए उनके घर के पास के ही सरकारी या फिर प्राइवेट स्कुलों में उनका एडिमिशन कराया जा चुका है पी एम कैर्स के जरिये ऐसे बच्चों की कौपी किताबों और युनिफॉर्म्स के खर्चों को भी उठाया जाएगा अगर किसी को प्रोफेशनल कोर्स के लिए हायर एडिकेशन के लिए एडिकेशन लोन चाहिए होगा तो पी एम कैर्स उसमें भी मदद करेगा रोज मरा की दूसरी जरुतों के लिए अंतिय योजनाओं के माद्दम से उनके लिए चार हजार रुपिये हर महिने की वबस्ता भी की गई है साथियों ऐसे बच्चे जब अपनी स्कूल की पढ़ाई पूरी करेंगे तो आगे बविश के सपनों के लिए और भी पैसों की जरुरत होगी इसके लिए 18 साल से 23 साल तक के युवाओं को हर महिने स्टाइपन मिलेगा और जब आप 23 साल के होंगे तब 10 अलाख रुपिया एक साथ आपको मिलेंगे साथियों एक और बड़ी चिंता स्वास्त से जूड़ी भी बनी रहती है कभी कोई बीमारी आ गई तो इलाज के लिए पैसे चाहिए होते हैं लेकिन किसी भी बच्चे को उनके गार्यंस को उसके लिए भी परशान होने की जरुत नहीं है PM Care for Children के माद्दम से आपको आईश्मान हेल्थ कार्ड भी दिया जा रहा है इस कार्ड से पांच लाख तक के इलाज की मुप्त सुविधा भी आप बच्चों को मिलेगी साथियों इन सब प्रयासों के बीच हमें ऐसास है कि कई बार बच्चों को भावनात्मक सयोग और मानसिक मारदर्शन की भी जरुरत पढ़ सकती हैं परिवार के बड़े बुजुर्ग तो है ही नहीं लेकिन एक कोशिस सरकार ने करने का प्रयास किया है इसके लिए एक विशे समवाद सेवा शुरू की है समवाद हिल्प लाइन पर विशे सग्यों से बच्चे मनोवग्यानिक विशों पर सला ले सकते हैं उनसे चर्चा कर सकते हैं साथियों कोरोना वैस्विक महमारी की आँच पूरी मानवताने सही हैं दुनिया का शायद ही ऐसा कोई कोना होगा जहां सदी की इस सबसे बड़ी त्रास्दी ने कभी न भुलाने वाले जक्मन दिये हो आपने जिस साहस और हौसले से इस संकट का सामना किया है उस हौसले के ये मैं आप सभी को सल्यूट करता हूँ देश की सम्वेदनाएं आपके साथ है और साथ ही आपके सपनों को पूरा करने के लिए पूरा देश आपके साथ है और मैं एक बात और कहूँगा मैं जानता हूँ कोई भी प्रयास कोई भी सहयोग आपके माता पिता के इस नेह की भरपाई नहीं कर सकता लेकिन अपने पिता के अपनी मा के न होने पर इस संकट की घड़ी में मा भारती आप सभी बच्चों के साथ है पियम कैर्स फर चिल्रन के जर्ये देश अपनी इस जिम्मेदारी के निर्वहन की कोशिश कर रहा है और ये प्रयास किसी एक व्यक्ति एक संस्था या सरकार का मात्र प्रयास नहीं है पियम कैर्स में हमारे करोणों देश वासियों ने अपनी मेहनत अपने पसीने की कमाई को जोड़ा है आप याद करिए सेवा और त्याग के कैसे कैसे उधारन हमारे सामने आये हैं किसी ने अपने पूरे जीवन की कमाईदान कर दी तो किसी ने अपने सपनों के लिए जोड़ी गई पूजी इसमें लगा दी इस फंड ने कोरोनकाल के दौरान अस्पताल तयार करने में बेंटिलेटर्स खरिदने में ऑक्सिजन प्लांट लगाने में बहुत मदद की इस वजह से कितने ही लोगों का जीवन बचाया जा सका कितने ही परिवारों का भविश्य बचाया जा सका और जो हमें अव समय छोड़ गए आज ये फंड उनके बच्चों के लिए आप सब के भविश्य के लिए काम में आ रहा है साथियों अभी आप सब को जीवन में एक लंबी यात्रा करनी है आप सभी बहुत साहस से जीवन में आई इस्थिती का सामना कर रहे हैं हमारे देश में दुनिया में जितने भी महान लोग हुए हैं चाहे वो हमारे देश में हो या विश्व में हो उन्होंने अपने जीवन में कभी न कभी अलग-अलग तरह की मुश्किलों का सामना किया है लिकिन उन्होंने हार नहीं मानी वो सफलता के सिखर तक पहुँचे उन्होंने हार को कभी हतासा में नहीं बदलने दिया जीत का यही मंत्र आपको अपने जीवन में बहुत बड़ा मारदर्शन करेगा, मदद करेगा इसे कभी भूलना नहीं है एक और बात का आपको हमेशा ध्यान राखना है कि अब आपके पास अच्छे, बुरे, सही, गलत इसका भेद बताने के लिए आपके परिजन और सिक्षक ही है इसलिए आपका दाई तो है कि उनकी बाते सुने उनकी बाते माने आपका एक भरोसे मन साथी ऐसे संकट की भरी जिंदगी में जो बहुत बड़ी मदद कर सकता है वो अच्छी पुस्तकें भी हो सकती है अच्छी पुस्तकों से सिर्फ मनोरंजन ही नहीं होता बल्कि वो आपको मारदर्शन भी देती है आपको मैं एक और सलहा दूँगा साथियों जब बिमारी आजाए तो उप्चार की जरूत नहीं होती है लेकिन जीवन उप्चार से नहीं आरोग्यता से जुड़ा होना चाहिए बच्चों के लिए आज देश में फिट इंडिया और खेलो इंडिया अभ्यान चल रहे हैं आपको इन सभी अभ्यानों से जुड़ना चाहिए उनका नेत्रुत्व करना चाहिए अभी कुछ दिन बाद ही योग दिवस भी आने वाला है आपकी पड़ाई लिखाई के साथ ही योग भी आपके जीवन का अंग बने ये भी बहुत जरूरी है साथियो निरासा के बड़े से बड़े माहोल में भी अगर हम खुद पर भरोसा करें तो प्रकाश की किरण अवश्य दिखाई देती है हमारा देश तो खुद ही इसका सबसे बड़ा उधारन है हम इस समय अपनी आजहादी का अमरित महोत्सों बना रहे है सैकडो सालों की गुलामी में इतनी लंबी आजहादी की लड़ाई में हमारी सबसे बड़ी ताकत क्या थी हमारी ताकत थी हार न मानने की हमारी आदत हमारी ताकत थी अपने नहीत स्वार्थों से उपर डुटकर देश के लिए मांदवर्ता के लिए सोचने और जीने के हमारे संस्कार आजहादी के अमरित महोसों में हम इसी स्पिरिट को लेकर के आगे बढ़ रहे हैं इसी स्पिरिट को देश ने कोरोना के घराप इतनी बड़ी लड़ाई में जीया है और दुनिया के सामने एक उधारन पेश किया है आप देखिए दो धाई साल पहले दुनिया में किसी को कोरोना वाइरस के बारे में ठीक से पता ही नहीं था हर कोई दुनिया के बड़े-बड़े देशों के तरफ उमीद लगाए देख रहा था भारत के बारे में तो कहीं कोई सकारात्मक बाद भी करने को तयार नहीं था बल्कि ऐसे हाला तो मैं तबाही का जो इतिहास रहा है उसकी वज़र से लोग भारत को बहुती आशंका की नजर से देख रहे थे लेकिन नकारत्मक था के उस माहोल में भारत ने अपने सामर्थ पर भरोसा किया हमने अपने वेज़्णारी को अपने डॉक्टर्स अपने युवाओं पर भरोसा किया और हम दुनिया के लिए चिंता नहीं बल्कि उम्मीद की कीरण बन करके निकले हम प्रॉब्लम नहीं बने मलकि हम सॉल्यूशन देने वाले बने हमने दुनिया भर के देशों को दवाईयां बेजी वैक्सिन्स बेजी अपने इतने बड़े देश में भी हम हर एक नागरिक तक वैक्सिन लेकर गए हैं आज करीब दो सो करोड़ वैक्सिन डोज देश में लगाई जा चुकी है इस आत्ता के बीची हमने आत्म निर्भर भारत जैसे संकल के भी शुरुवार की और आज ये संकल तेजी से सिद्धी की तरफ बढ़ रहा है इसलिए कोरोणा के दुस्प्रभावों से निकल कर आज हम सबसे तेजी से बढ़ती वैश्विक अर्थ व्यवस्तावमत से एक बन गए है विश्व हमें आज एक नई उमीद से नए बरोसे से देख रहा है चातियों आज जब हमारी सरकार अपने आठ वर्थ पूरे कर रही है तो देश का आत्मविश्वास देश वासियों का खुद पर भरोसा भी अभूत पूर्वा है ब्रस्टाचार हजारों करोड की घोटाले भाई भतीजावाद देश भर में फैल रहे आतंकी संगठन छेत्रिय भेजभाव जिस कुछ चक्र में देश दोहजार चौदा से पहले फसा हुआ था उचसे अब बहार निकल रहा है यह आप सभी पच्चों के लिए इस बात का भी उधारण है कि कठीन से कठीन दिन भी गुजर जाते है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबके प्रयास के मंत्र पर चलते हुए भारत अब तेज गती से विकास कर रहा है सच्च भारत मिशन हो, जंदन योजना हो, उजवला योजना हो या फिर हर गर जल अभियान, बीते आठ वर्ष, गरीब की सेवा, गरीब के कल्यान के लिए समर्पित रहे हैं एक परिवार के सदस्य के तौर पर हमने ये प्रयास किया है कि गरीब के जीवन की मुश्टिले कम हो, उसका जीवन आसान बने देश वास्यों को जिस प्रकार से जहां भी प्रोएक्टिवली उनके लूच की कुछ किया जा सकता है कोई कमी नहीं रह लेती जिस टेक्नलोजी का उप्योग करने से पहले सरकारे भी घबराती थी, लोगों को भी आदप नहीं थी उसी टेक्नलोजी का इस्तेमाल बढ़ा कर हमारी सरकार ने गरीब को उसके अधिकार सुनिश्चित किये हैं अब गरीब से गरीब को भरोसा है कि सरकार की योजनाओं का लाप उसे मिलेगा, निरंतर मिलेगा इस भरोसे को बढ़ाने के लिए ही हमारी सरकार अब शत्व प्रतीशत ससक्तिकरण का अभ्यान चला रही है कोई गरीब सरकारी योजनाओं के लाप से छूटे नहीं हर गरीब को उसका हक मिले यह हमारी सरकार की सरवोच्च प्राथ्विक्ताओं में से एक है बीते आठ वर्षों में भारत ने जो उंचाई हासिल की है वो पहले कोई सोच में नहीं सकता हो था आज दुनिया में भारत की आन, बान, शान बड़ी है बैस्विक मंचों पर हमारे भारत की ताकत बड़ी है और मुझे खुशी है कि भारत की इस यात्रा का नेत्रुत्व युवा शक्ती ही कर रही है मुझे बरोसा है कि आप सभी हमारे बच्चे, हमारे युवा इसी माहोसले और मानविये संवेदन जिल्ता के साथ देश और दुनिया को रास्ता दिखाएंगे आप सब इसी तरह आगे बढ़ते रहिए संकल्प ले करके चले संकल्प को जीवन समर्पित करने की तैयारी करें सपने साकार हुए बिना रहेंगे नहीं आप जहां जिस उन्चाई पर पूंचना चाहेंगे दुनिया के कोई थाकत आपको रोक नहीं सकती है अगर आपके भीतर जजबा है आपके भीतर संकल्प है और संकल्प को सिद्ध करने के लिए सामर्त है तो आपको कभी रुकने की जरुवत नहीं है जोसे मैंने प्रानम में कहा था, एक परिवार के व्यक्ति के नाते आज बात कर रहा हूं, परिवार के व्यक्ति के नात, आज मैं आपको आशिरवात देना चाहता हूं, मैं नहीं जानता हूं आशिरवात देना का मुझे कोई हक है कर नहीं है, लेकिन मुझे आप में सामर्त दिख रहा है आप बच्चों में सामर्त दिख रहा है और इसलिए मैं आशिरवाद दे रहा हूं आप बहुत आगे बढ़िए आपको हमारी भौत सुबक्वामना है बहुत-बहुत धन्वाद आपके आशिरवाद के लिए